Welcome student. तो आज हम एनालाइज करेंगे go kart की चेसिस को अंडर vibration कंडीशन। तो चलिए हम यहाँ पर मॉडल पर डबल क्लिक कर लेते हैं, क्योंकि जो हमारा vibration analysis होता है वो Modal analysis में ही सॉल्व होता है। ये मॉड्यूल आपको सिलेक्ट करना होगा मॉडल। तो यहाँ से आप इंजीनियरिंग डेटा चेंज कर सकते हैं, यानी मटेरियल चेंज कर सकते हैं। अगर आप मटेरियल चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से जाकर आप चेंज कर सकते हैं, बट अभी के लिए मैं मटेरियल चेंज नहीं कर रहा हूँ, तो बाय डिफॉल्ट वो स्ट्रक्चरल स्टील ही होगा। तो यहाँ से हम ज्योमेट्री को इम्पोर्ट कर लेंगे। यहाँ हम राइट क्लिक करेंगे ज्योमेट्री पर और यहाँ से ज्योमेट्री को इंपोर्ट कर लेंगे। तो ये हमने ज्योमेट्री इंपोर्ट कर ली है। इसके बाद आप मॉडल पर डबल क्लिक करेंगे तो ये देखिएगा go kart की चेचिस हमने यहाँ पर इंपोर्ट कर ली है। तो चलिए हम यहाँ पर बाउंड्री कंडीशन लगा देते हैं। यहाँ पर हम जो बाउंड्री कंडीशन लगाएंगे वो है fix support as well as material property already आपने डिफाइन की हुई है। तो ये जो अभी फ्रेम हम एनालाइज कर रहे हैं ये स्ट्रक्चरल स्टील के लिए कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप मॉडल पर राइट क्लिक करेंगे, इंसर्ट में जाएंगे और फिक्स सपोर्ट सेलेक्ट कर लेंगे। तो ये जो बॉडी फ्रेम है इसको मैं यहाँ से सिलेक्ट कर रहा हूँ यहाँ पर, क्योंकि जो हमारा हब होता है टायर का वो यहीं कनेक्टेड रहता है। एज वेल एज ये पीछे की साइड मैं ये होल सेलेक्ट कर रहा हूँ यहाँ पर, और इसी तरीके से यहाँ पर भी, क्योंकि यहीं पर हमारा जो रेयर वाला टायर है वो कनेक्टेड रहता है। और ये हमारे दूसरे वाले टायर की फिक्स सपोर्ट। तो ये देखिएगा, तो ये देखिएगा यहाँ, यहाँ, यहाँ और यहाँ से मैंने इसको फिक्स कर दिया है। इसके बाद अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो ये यहाँ से फिक्स हो जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पर एनालिसिस सेटिंग पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आप मोड सेलेक्ट कर सकते हो कि कितने मोड के लिए आपको रिजल्ट निकालने हैं। यहाँ बाय डिफ़ॉल्ट सिक्स रहता है, आप चाहें तो इन्हें चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर मैं फिफ्थ मोड के लिए निकाल रहा हूँ, फिफ्थ, तो यहाँ से आपने चेंज कर दिया है। अभी हमारा मैशिंग करना रह गया है, तो यहाँ पर हम मैश पे राइट क्लिक करेंगे और जनरेट मैश पर क्लिक कर देंगे। तो ये यहाँ पर फ्रेम की एक मैशिंग जनरेट कर देगा। ये देखिएगा ये मैशिंग जनरेट हो चुकी है। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि ये मैशिंग बहुत ही ज़्यादा पुअर है, तो यहाँ से आप मैश को रिफाइन कर सकते हैं। आप यहाँ पर मैशिंग पर राइट क्लिक करेंगे, इंसर्ट में जाएंगे, तो यहाँ पर मैं साइजिंग टूल यूज़ कर रहा हूँ मैशिंग को इम्प्रूव करने के लिए। तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद ज्योमेट्री पर क्लिक करेंगे और यहाँ से बॉडी सिलेक्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर पूरी की ये पूरा का पूरा बॉडी सिलेक्ट कर लेंगे, ये देखिएगा, और अप्लाई कर देंगे। यानी ये जो साइजिंग टूल है वो पूरी बॉडी पर अप्लाई होगा। और यहाँ पर आप देख रहे होंगे डिफ़ॉल्ट एलिमेंट साइज लिखा हुआ दिख रहा है, ये आपका 66 है। हम इस, हम इसको साइज को डिक्रीज कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ 10, यानी आपका 10 एम एम का मैश साइज बनेगा मैक्सिमम पोजीशंस पर। और इसके बाद फिर से आप राइट क्लिक करेंगे, जनरेट मैश पे क्लिक करेंगे, तो ये यहाँ पर मैशिंग इंप्रूव कर देगा। ये देखिएगा अब आपकी मैशिंग बेटर हो चुकी है as compare to the previous, but अभी भी ये मैशिंग उतनी रिफाइन नहीं है। फर्दर अगर आप मैशिंग को रिफाइन करना चाहते हैं तो आप मैशिंग के अदर मेथड्स को यूज़ कर सकते हैं ताकि आपकी मैशिंग इंप्रूव हो जाए।
इसके बाद आप यहाँ पर सॉल्यूशन पर क्लिक करेंगे और सॉल्व पर क्लिक कर देंगे तो ये यहाँ पर सॉल्यूशन स्टार्ट हो गया है। तो ये देखिएगा यहाँ पर आपको रिजल्ट शो हो गए हैं। आप यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे, सिलेक्ट ऑल पर क्लिक करेंगे, अगेन राइट पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ लिखा हुआ दिखेगा क्रिएट मोड शेप रिजल्ट। जैसे ही यहाँ आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो सारे रिजल्ट आपके यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूँ तो ये रिजल्ट आपके सारे यहाँ पर शो हो गए हैं। इसके बाद अगेन आपको वापस से सॉल्यूशन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद अगेन आप यहाँ पर सॉल्यूशन पर राइट क्लिक करेंगे और इवेल्युएट रिजल्ट पर क्लिक करेंगे तो ये आपके रिजल्ट सॉल्व हो चुके हैं। ये है फर्स्ट मोड के रिजल्ट्स, ये देखिएगा। तो ये फर्स्ट मोड के रिजल्ट है। तो फर्स्ट मोड में जो आपकी जो चेचिस है वो कुछ इस तरीके से डिफॉर्म करेगी, ये देखिएगा अपवर्ड एंड डाउनवर्ड डायरेक्शन में। तो सबसे पहले फेल होने की फ्रीक्वेंसी जो है वो यही है, यानी फर्स्ट मोड में आपको जो फेलियर फ्रीक्वेंसी मिल रही है वो 59 हर्ट्ज़ की मिल रही है। यानी 59 हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी अगर आपकी जनरेट होती है in case of driving condition और, अ, इंजन vibration कंडीशन, तो आपकी जो चेचिस है वो मैक्सिमम यहीं से फेल होगी। तो ये आपके 6 मोड ऑफ डिफॉर्मेशन है जिसमें अलग-अलग कंडीशंस आपको शो हो रही होंगी। ये देखिएगा, अगर मैं इसको प्ले करके दिखाता हूँ यहाँ पर सेकेंड मोड ऑफ डिफॉर्मेशन को, तो इट इज़ लाइक दिस। तो ये फेलियर की कंडीशन है, बट मिनिमम जो फेलियर फ्रीक्वेंसी आपको मिल रही है वो 59 हर्ट्ज है। तो that is the resonance frequency, क्योंकि उसके बाद की जितनी भी फ्रीक्वेंसी आप यहाँ देख पा रहे होंगे इन सब में ही वो फेल कर जाएगा। तो जो सबसे पहली फेलियर की फ्रीक्वेंसी है वो 59.485 हर्ट्ज है। तो ये जो go kart की चेचिस है ये 59 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी पर फेल हो जाएगी और इसके नीचे की अगर कोई फ्रीक्वेंसी है तो उस पर ये डिज़ाइन सेफ रहेगा। तो ये था आपका vibration analysis of go kart chassis, तो जिसमें हमने उसकी रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी को फाइंड आउट किया। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरीके की वीडियोस को देखने के लिए please subscribe the channel. Thank you for watching.
Thank you for watching. Please subscribe the channel for more related videos.